नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपके मकान में गरीबी आने की छह निशानियां। दोस्तों, घर में होने वाली छोटी-छोटी बातों में कई संकेत छुपे होते हैं। इन संकेतों को अगर समझ लिया जाए तो हम जान सकते हैं कि भविष्य में आने वाला समय कैसा होगा और परेशानियों से बच सकते हैं। ज्योतिष के अनुसार जब दरिद्रता बढ़ने की संभावना होती है तो घर में छोटी-छोटी बातें इशारा करती है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गरीबी बढ़ने वाले कौन-कौन से संकेत आपको मिल सकते हैं। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। अगर घर में कोई मुसीबत आने वाली है तो उसका असर सबसे पहले घर में लगे तुलसी के पौधे पर होता है। तुलसी का पौधा बिल्कुल सूख जाता है, जिसे घर में मुसीबत और दरिद्रता आने का संकेत माना जाता है। खाने पीने की नमकीन पदार्थों में काली चींटियों का पड़ जाना आपके आने वाले बुरे समय की ओर इशारा करती है। अगर घर में लगे पेड़ पौधों की पत्तियां सूखने लगे तो उसे तुरंत कटवा दो। घर में लगे पेड़ पौधे हमेशा हरे भरे होने चाहिए। घर में पेड़ पौधों की पत्तियां सूखनी नहीं चाहिए, वरना बुध ग्रह खराब होता है और इससे आपके ऊपर कर्ज बढ़ता है। पेड़ पौधों को रोजाना पानी जरूर दें, सूखने ना दें। घर में झाड़ू लक्ष्मी जी का सूचक है, क्योंकि वो दरिद्रता को घर से बाहर निकालता है। इससे घर में सुख समृद्धि और धन दौलत आती है। झाड़ू के ऊपर पाव नहीं रखना चाहिए, इससे लक्ष्मी जी का निरादर होता है। घर का कोई छोटा बच्चा अचानक घर में झाड़ू लगाने लगे तो उसे घर में किसी अनचाहे मेहमान आने का संकेत समझना चाहिए। सूर्यास्त के बाद घर में झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ये व्यक्ति के दुर्भाग्य को आमंत्रण कर देता है। नाश्ता करने से पहले झाड़ू जरूर लगा लें, ये शुभ रहता है। झाड़ू को उल्टा करके रखना अपशगुन माना जाता है। झाड़ू को हमेशा गिरा करके रखना चाहिए। झाड़ू को खड़ा करके रखने से घर में कलह बढ़ता है और गरीबी का वास होता है। अंधेरा होने के बाद आप झाड़ू लगाने से बचे, इससे माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। घर का कोई सदस्य बाहर जाए तो तुरंत उसके जाने के बाद झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। कुछ देर के बाद आप झाड़ू लगाएं, वो भी भगवान से प्रार्थना करने के बाद, माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करने के बाद माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना कर लें और धन आगमन के भी प्रार्थना कर लें। झाड़ू को आपको छिपा करके ही रखना चाहिए, किसी की नजर इससे नहीं पड़नी चाहिए इस पे। जिस प्रकार धन को छुपा कर रखा जाता है, उसी प्रकार झाड़ू को भी घर में आने वाले व्यक्तियों के नजरों से आपको दूर रखना चाहिए। वास्तु विज्ञान के अनुसार जो लोग झाड़ू के लिए एक स्थान बनाने के बजाय कहीं पर भी झाड़ू ऐसे ही रख देते हैं, उनके घर में आर्थिक तंगी उन्हें सामना करना पड़ता है। माँ लक्ष्मी सदैव उनसे रुष्ट रहती हैं और कम तर ही वास करती हैं उनके घर में। इससे खर्च बढ़ने लगते हैं, आय के स्रोत कम हो जाते हैं, आर्थिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।
दोस्तों, गाय या अन्य किसी भी जानवरों को झाड़ू से मार के नहीं भगाना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी आपके घर में रुष्ट होकर चली जाती हैं, नाराज़ होकर चली जाती हैं। जिन घरों में दूध उबल कर गिरता है, वहाँ पर अचानक पैसों का खर्च बढ़ जाता है। घर के लोग बीमार रहने लगते हैं और घरेलू जीवन में दूरियाँ आने की संभावना बढ़ती है। इसलिए अगली बार ये इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। बहुत से लोगों का कहना है कि दूध उबल कर गिरना शुभ होता है। तो मैं उन्हें बता दूँ दोस्तों कि रोज़ाना अगर आपके घर में दूध उबल कर गिरता है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तो ये शुभ नहीं है। रोज ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए। अगर आप किसी काम से घर से बाहर जाएँ और वापस आते ही आपको, यानी कि दरवाजे पर सबसे पहले छिपकली के दर्शन हो जाएँ तो इसका मतलब है कि आपका बुरा समय बहुत ही जल्दी शुरू होने वाला है। ऐसे में आपको पहले ही संभल जाना चाहिए और बुरे वक्त में हिम्मत से काम लेने के लिए तैयार रहना चाहिए। इस बात का ध्यान रखिए दोस्तों कि वक्त कभी भी एक जैसा नहीं रहता, कभी भी बदल सकता है। बुरा वक्त भी निकल जाएगा। ज़रूरत है सिर्फ़ हिम्मत से काम लेने की। दोस्तों, घर में छिपकली दिखना वैसे तो शुभ संकेत होता है, लेकिन अगर आपने नया घर लिया है और उसमें छिपकली मरी हुई मिल जाए तो घर में सबसे पहले आपको पूजा हवन आदि करवा लेना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो उस घर में रहने वाला व्यक्ति तरक्की नहीं कर पाता और बुरा समय हमेशा ही उस व्यक्ति पर हावी बना रहता है। अगर जाने अनजाने में छिपकली आपके शरीर के आगे गिर जाए या गिर जाती है तो ये भी आने वाले समय का सूचक है। जैसे अगर छिपकली आपके माथे पर गिर जाए तो आपके लिए खुशियों का संकेत लेकर आती है और जल्द ही आपको धन का लाभ होने वाला है। तो दोस्तों वहीं, लेकिन अगर छिपकली आपके सिर पर या बालों पर गिरती है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि इसका मतलब है कि आपके जीवन में भारी संकट आने वाला है या फिर आपकी कोई कीमती चीज़ चोरी होने वाली है। इसी तरह से आँख का फड़कना भी आपको आने वाले समय के बारे में संकेत देता है। खासकर दोस्तों, महिलाओं के बाईं आँख फड़कने का मतलब होता है आपके जीवन के कुछ अच्छा होने वाला है। यह शुभ संकेत का इशारा करता है। तो वहीं दोस्तों, अगर पुरुष का दाहिना अंग फड़के, दाहिनी आँख फड़के तो काफ़ी शुभ माना जाता है। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों, अगर आप कहीं जा रहे हो और कोई व्यक्ति एक छींक ले ले तो ये भी अशुभ संकेत माना जाता है, लेकिन अगर वो दो छींक ले ले तो ये काफ़ी शुभ संकेत माना जाता है। इससे कार्य में विघ्न होती है एक छींक से और दो छींक से कार्य में संपन्नता यानी सफलता मिलती है। दोस्तों, अगर आप जा रहे हो, रास्ते में बिल्ली आपको कट कर जाए तो ये भी एक अशुभ संकेत है, लेकिन अगर नेवला आपके रास्ते को कट कर दे तो ये मान के चलिए कि काफ़ी शुभ संकेत है। आपके घर में, आपके घर से गरीबी जाने वाली है और ये अमीरी आने की सूचक है, यानी कि अगर नेवला काट दे आपका रास्ता तो काफ़ी शुभ संकेत माना जाता है। तो दोस्तों, आपके मकान में ये जो गरीबी आने के कुछ निशानियाँ हैं, इनसे आपको बचना चाहिए। खासकर आपको रसोइयों को साफ़ कर लेना चाहिए, खासकर आपको झाड़ू किस समय लगाना चाहिए, माँ लक्ष्मी जी की पूजा आराधना नित्य शाम को करना चाहिए।
और शाम के समय लड़ाई झगड़े से दूरी बनाए रखना चाहिए। खासकर शाम के समय किसी को उधार कर्जा भी नहीं देना चाहिए, नहीं तो ये गरीबी आने का कारण बनता है। तो दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए इन सभी चीजों से बचना चाहिए और नित्य उनका स्मरण करते रहना चाहिए। तो दोस्तों, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें और जाते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करिए। जय माँ लक्ष्मी।